Okay, so let's start. CM2 April 24 का पेपर करेंगे, क्वेश्चन नंबर 1 से चालू करेंगे, ठीक है। फोन में खोल लो। अप्रैल 2024 का क्वेश्चन नंबर 1 से चालू करेंगे। Explain why an investor who believes that semi strong form efficient market hypothesis applies would invest in an actively managed fund. मतलब अगर किसी को लग रहा है कि सेमी स्ट्रॉन्ग फॉर्म ईएमएच है, सेमी स्ट्रॉन्ग फॉर्म अगर ईएमएच है, अगर ऐसा उसको लग रहा है, ठीक है, तो वो एक्टिवली मैनेज्ड फंड में, तो वो एक्टिवली मैनेज्ड फंड में क्यों इन्वेस्ट करेगा। फिर ये लोग बोलता है बिहेवियरल ह्यूरिस्टिक के बारे में बताइए, ओवर कॉन्फिडेंस, ठीक है। Describe an example of a situation that illustrates over confidence in the context of fund management. देखो, ओवर कॉन्फिडेंस का मतलब क्या होता है, आप अपना एबिलिटीज को जब ओवर एस्टिमेट करते हो, ठीक है, तो आप अपना एबिलिटीज को ओवर एस्टिमेट जब करेंगे तो क्या होगा। फंड मैनेजमेंट के कॉन्टेक्स्ट में मैं आपको एक एग्जांपल दे सकता हूं। आपने शेयर खरीदा एचडीएफसी बैंक का, ठीक है, एचडीएफसी बैंक का आपने शेयर खरीदा, मान लेते हैं 1800 पे, फॉर एग्जांपल मान रहा हूं, ठीक है, ऑल टाइम हाई पे आपने शेयर खरीद लिया, आपका स्टॉप लॉस था 10% पे, तो 10% मतलब 180 रुपये नीचे आपको बेचना था, माने 1620 रुपया पे आपको सेल एक्शन दबाना था, बट 1620 पे आपने नहीं दबाया, आपको लगा ये ऊपर जाएगा, ये हो गया आके 1500, फिर ये हो गया 1400, फिर ये हो गया 1300, अल्टीमेटली आपने एक बहुत भारी नुकसान कर दिया। So this is over confidence, ठीक है। पहला जो बोल रहा है कि क्यों वो एक्टिवली इन्वेस्ट करेगा, क्योंकि उसको लगता है कि वो एक्टिवली स्टॉक्स ढूंढ के अल्फा जनरेट कर सकता है, एक्टिवली वो स्टॉक्स को ढूंढ के अल्फा जनरेट कर सकता है। अब जैसे देखो, उसको क्या लगता है कि वो जो एक्टिव फॉर्म है, वो जो एक्टिव फॉर्म में अगर वो इन्वेस्टमेंट करेगा, उसके अंदर में एबिलिटीज हैं, उसके अंदर में एबिलिटीज है। अब सेमी स्ट्रॉन्ग फॉर्म अगर एफिशिएंट है तो ना तो तुम्हारा पास्ट हिस्ट्री काम करेगा, टेक्निकल भी काम नहीं करेगा और फंडामेंटल भी काम नहीं करेगा। तो ऐसा हो सकता है कि वो इनसाइडर कर रहा हो, उसके पास में प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन हो जो कंपनी के लिए खाली इंटरनल हो। तो इस तरीके से और और सोचना पड़ेगा तुम लोग को, और और सोचना पड़ेगा। अब जैसे ये जो ओवर कॉन्फिडेंस है, लास्ट टाइम वाला लोग हल्ला मचाने लग गया, बोला ओवर कॉन्फिडेंस तो आप नहीं पढ़ाए, बोला ओवर कॉन्फिडेंस में पढ़ाने का क्या है, तुम चीज समझो, आज तुम सारा एग्जाम्स दे रहे हो, तुम्हारा सारा एग्जाम्स एक एक बार में क्लियर हो गया, फिर जब नहीं हुआ ना तो तुम बाकी लोग को दोष देने लग गया, because you are very over confident this time in your exam. तो ओवर कॉन्फिडेंस तो आता ही है, जब पेपर इजी आया, सब चीज ठीक हुआ और तुम पास किया तो तुम बोल रहे हो सब कुछ मेरे वजह से हुआ है, तो that is over confidence. और इससे क्या होता है, तुम्हारे रैशनल डिसीजन मेकिंग में एक बायस आता है। ओवर कॉन्फिडेंट आदमी के दिमाग में एक चीज चढ़ जाता है कि सब कुछ मेरी वजह से हो रहा है, एंड इसीलिए बायस आता है, ठीक है। फंड मैनेजमेंट के कॉन्टेक्स्ट में फॉर एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूं, रिसेंटली मैंने 50 लाख रुपए डाला है अपना एक फंड में, ठीक है। मैंने डाला, अ, मोतीलाल ओसवाल के, मो-, मोतीलाल ओसवाल के फंड में डाला है, फाउंडर्स फंड में डाला है, ठीक है। तो जो प्रीवियस फंड मैनेजर था उसका क्या था, buy right and sit tight, ये उनका फंडा था कि आप सही खरीदो और आप लाइफ टाइम इसको बेचो मत। तो buy right and sit tight के हिसाब से, उसका प्रिंसिपल के हिसाब से एक शेयर को उन्होंने खरीदा 1000 रुपए में, उसका दाम आके हो गया 200 रुपया, तो 80% फॉल आ गया। तो अभी भी क्या आप इसको नहीं बेचेंगे? लेकिन वो क्या बोल रहे हैं, नहीं नहीं हम नहीं बेचेंगे, मेरा फंडा क्या है, buy right and sit tight. तो इतना एडमेंट होना, इतना ओवर कॉन्फिडेंट होना आपका फंड में ठीक नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि आपका पैसा नहीं है, पब्लिक का पैसा है। अब देखते हैं कि ये लोग क्या लिखा है। देखो पहला बात तो लिख दिया था the questions, uh, the 2 और 3 के लिए तो लिख दिया the concepts, uh, in this question part have been remove from the syllabus, ठीक है। फिर उसके बाद में ये लोग क्या बोल रहा है, active fund managers attempt to detect exploitable mispricings since they believe at that markets are not universally efficient. Fund managers have an advantage in terms of being able to form an opinion on the competence of the management team and the strategy of the company. Fund managers are also increasingly utilizing alternative data to generate excess performance. देखो alternative data का मतलब क्या होता है, आपका जो data source है, आप अलग-अलग data sources use कर रहे हैं जहां पर आपको कॉस्ट लग रहा है। देखो एक जो होता है फ्रीली अवेलेबल डेटा, वो तो सबके पास में है, बट आप क्या कर रहे हैं, आप कॉस्ट वाला डेटा को यूज कर रहे हैं, अलग-अलग डेटा सोर्सेज से और और डेटा ले रहे हैं। जैसे मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। आपको फॉर एग्जांपल अगर अपना एक ट्रिप प्लान करना है, आपके पास में इजीएस्ट ऑप्शन क्या है, आप कोई प्लानर को बोलोगे कि भाई तुम ले लो 10 लाख रुपया और तुम कर लो। बट ये अगर आप जितना रिसर्च करोगे, और फिर एक्सपर्ट ट्रिप प्लानर्स भी होते हैं जो लोग लाख रुपए तक लेते हैं, जो लोग 1 लाख रुपए तक लेते हैं, खाली आपका ट्रिप प्लान करके देने का, बाकी सब बुकिंग सब आपको करना है। So basically this is the, आप समझ रहे हो, आपको पूरा इंसाइट पता चल जाएगा। और वो जो 1 लाख रुपए ले रहे हैं ना, वो समहाउ आपको 2 से 3 लाख रुपए बचा के देगा, वो समहाउ आपको 2 से 3 लाख रुपए बचा के देगा। समझ गया ये चीज है।
Semi strong form EMH assumes that all publicly available information is included in stock prices. If an investor believes semi strong, if an investor believes semi strong EMH applies, then they are likely to think actively managed funds can outperform the market. However, there is a cost to obtaining information quickly and accurately. Active fund managers trade more frequently than passive fund managers, incurring transaction cost. The active fund manager is likely to charge a higher fee for these extra costs. The investor will need to consider whether he believes the impact on expected fund return. क्या बोलता है? The investor will need to consider whether he believes the impact on expected fund return is greater than the increased costs. इसका मतलब क्या है? बोलता है कि मेरा जो फंड में जो एक्सपेक्टेड चेंजेस आएगा, बेनिफिट ज्यादा होगा कंपेयर टू कॉस्ट, मतलब नेट नेट मैं अल्फा जनरेट कर पाऊंगा। मेरा बात समझना, इसका मतलब क्या है, ध्यान सुनो, इसमें दो तीन पार्ट है। जैसे मान लो अगर एक्टिव से मेरे को 20% का रिटर्न आ रहा है और पैसिव से मेरे को 10% का रिटर्न आ रहा है, तो मेरे को एक्स्ट्रा कितना परसेंट का रिटर्न आया? 10। अब ये एक्स्ट्रा 10 के लिए मान लो मैंने 6% अगर खर्चा किया तो नेट नेट मेरे को एक्स्ट्रा कितना आ रहा है? 4। ये देखना पड़ेगा कि इसमें अल्फा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखो तुम इंडेक्स में पैसा लगाया, इंडेक्स में तुम पैसा लगाया, तुमको रिटर्न आएगा 12% का, तुम्हारा खर्चा लगेगा 1% का, तो नेट नेट कितना आया? 11%। तुम पीएमएस में पैसा लगाया, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज में, पीएमएस में क्या होता है, तुमको मान लो 20% का रिटर्न आ रहा है, बट वो लोग बोल दिया कि हम लोग 10% का चार्ज लेंगे, चाहे प्रॉफिट आए चाहे नहीं आए, तो नेट नेट कितना आया तुमको? 10 आया ना। तो यही चीज समझना पड़ेगा। इसको बोलते हैं low cost indexing versus high expenses. तो बहुत सारा जो, अ, दिग्गज लोग हैं वो लोग हमेशा क्या बोलते हैं, लो कॉस्ट इंडेक्सिंग करना चाहिए, क्योंकि लो कॉस्ट इंडेक्सिंग में तुम्हारा चार्जेस एकदम कम लगता है, समझा?
दोनों में डिफरेंस क्या है?
मैंने ये पैसिव हो गया कि तुम इंडेक्सिंग कर रहे हो, मतलब तुम इंडेक्स पे पैसा लगा रहे हैं, तो इंडेक्स पे तो तुमको पता ही कि क्या क्या स्टॉक्स है, लगा दो पैसा। तुम्हारे पास में 1 करोड़ रुपए तुम निफ्टी में लगा दो, क्या दिक्कत है? 5 करोड़ रुपए तुम निफ्टी में लगा दो, क्या दिक्कत है, समझा? यही सब बोला है, तो इसको अच्छे से रीड कर लेना, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन सबको क्लियर होगा,
सर एक्टिव फंड मैनेजर मतलब सेमी स्ट्रॉन्ग को बीट कैसे करता है?
क्योंकि वो अपना स्किल है, वो, वो, अ, अच्छा अच्छा इंफॉर्मेशन को यूज करेगा, उससे बेसिकली अपना निकालेगा रिटर्न। अब जैसे मान ले मैं अपना पूरा पोर्टफोलियो आईटीसी पे लगाता हूं, तो मैं एक्टिवली मैनेज कर रहा हूं ना, मतलब अगर आईटीसी तुम समझ रहे हो, अगर आईटीसी 20% ऊपर चला जाए महीना में तो कोई बड़ा चीज नहीं है, लेकिन इंडेक्स तो एक महीना में 20% ऊपर नहीं जाएगा ना। क्वेश्चन नंबर 2 देखो, An insurer writes insurance policies that pay out a fixed benefit of $250 on a claim. The number of claims is assumed to follow a Poisson process with parameter lambda. Premiums are received continuously and a premium loading of 10% is applied. ठीक है? The insurer is considering entering a reinsurance agreement and is looking at two different types of contract, proportional and excess of loss. Proportional में क्या होता है, अगर 100 रुपए आएगा तो एक सर्टेन परसेंटेज री इंश्योरर वाला देगा और एक्सेस ऑफ लॉस एक सर्टेन अमाउंट के ऊपर। The insurer decides to use proportional reinsurance and will retain a proportion alpha of each risk. The reinsurer uses a premium loading of 12%. So that with the reinsurance, the adjustment coefficient R for the insurer is defined by the following equation. ठीक है, चलो पहले चालू करते हैं। तो इसमें बेसिकली हम लोग को क्या बोला है, हम लोग को बेनिफिट जो देना है वो कितने का देना है, 250 का, और हम लोग का जो थीटा जो है वो क्या है, 10%, राइट। अब देखो lambda M X R is equal to C R plus lambda, so this is equal to 1.1 into 250 into arrival rate is lambda minus 1.12, ये री इंश्योरर का है, into 250 into 1 minus alpha into lambda. बोलता है अल्फा जो है अल्फा री इंश्योरर देगा, तो 1 माइनस अल्फा री इंश्योरर देगा, ठीक है। This whole thing, this whole thing into R plus lambda, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करिए, सो लैम्डा के संग में क्या आ जाएगा, 275 minus 280 into 1 minus alpha, this whole thing into R plus lambda, ठीक है ना। तो हम लोग का जो एम एक्स आर जो है, एम एक्स आर जो है ये हम लोग का आएगा, एम एक्स आर जो हम लोग का है ये हम लोग का आएगा। अब जैसे देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, एम एक्स आर क्या है हम लोग का, exponential 250 into alpha 250 into alpha into R, ठीक है। अब इन दोनों को इक्वेट कर देंगे। ये कैसे आया बताओ तो, क्योंकि एक ही है, एम एक्स आर है ना, तो ई टू the power क्या हो जाएगा, ई टू the power क्या हो जाएगा, आर एक्स। तो आर है और एक्स क्या है, 250 जो अमाउंट आएगा इंटू अल्फा, एक्स मतलब इंश्योरर को कितना क्लेम देना है, तो 250 का ही क्लेम अमाउंट आएगा इंटू अल्फा देगा वो। अब इसको और इसको इक्वेट कर देंगे, तो हम लोग का आ जाएगा जो हम लोग को बोला है प्रूफ करने, ठीक है। Find the value of alpha that maximizes the adjustment coefficient by differentiating the formula with respect to alpha. इसके बाद में क्या करना है, मेरे को अल्फा के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है, अल्फा के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है। मैक्सिमम मिनिमम वाला कॉन्सेप्ट लगाना है इसमें, मैक्सिमम मिनिमम वाला कॉन्सेप्ट लगाना है इसमें, ठीक है। इसमें मैक्सिमम मिनिमम वाला कॉन्सेप्ट लगाना है मेरे को। तो मैक्सिमम मिनिमम का मैं एक दो स्टेप कर देता हूं। अपने को करना पड़ेगा D D alpha of e to the power 250 alpha R, ठीक है। Now this is equal to 280 alpha minus 5 D R D alpha plus 280 R, ठीक है। अब चेन रूल से करना पड़ेगा इसको। So e to the power 250 alpha R D D alpha of 250 alpha R, है ना, and this is what, same cheese as it is, ठीक है। सो यहां पर क्या आएगा, e to the power 250 alpha R into 250 R plus 250 alpha D R D alpha. समझ रहे हैं ना, क्योंकि आर में भी अल्फा है, आर में भी अल्फा है, ठीक है। हम लोगों को क्या बोला है, बोलता है आर में भी अल्फा है, ठीक है, और इधर वाला तो एज it is पूरा आ जाएगा। अब डी आर डी अल्फा को जीरो पुट करो, ये वाला जो आया है ना, अब इसके बाद में तुम डी आर डी अल्फा को जीरो पुट करो। ये इसमें क्रक्स था, बहुत लोग आर को हटा देंगे, आर ऐसे हटेगा नहीं, आर के अंदर भी अल्फा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा, तो तुम्हारा क्या आएगा, e to the power 250 alpha R into 250 R is 280 आर। तो यहां से तुम्हारा आएगा आर क्या आएगा, one by two fifty alpha L N twenty eight by twenty five. अब हम लोग को क्या करना है, ये जो आर का जो वैल्यू आ रहा है ना, ये हम लोग को इक्वेशन टू में डाल देना है। आर का जो वैल्यू आ रहा है ये इक्वेशन टू में डाल देंगे ना तो पूरा अल्फा के टर्म्स में हो जाएगा और फिर वहां से अल्फा का निकालेंगे वैल्यू। जो इक्वेशन टू जो हम लोग बनाए थे ना, ये वाला, ये वाला जो आ रहा था, माने this is equal to this, समझ गया? यहां से ऐसे लैम्डा लैम्डा कटेगा तो जो अपने को जो क्वेश्चन में जो दिया हुआ है, तो जैसे हम लोग क्या बोल सकते हैं, अपना क्या आएगा, twenty eight by twenty five is equal to two eighty alpha minus five by two fifty alpha L N twenty eight by twenty five plus one. तो यहां से अल्फा का वैल्यू आ जाएगा zero point three seven, zero point three two seven two, ठीक है ना। ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आएगा दोबारा से। ऑनलाइन में सबको समझ में आया? Vedika, Akanksha, Priyanshi, Nanika and Mihir. Question number three में आओ। Consider two individuals with the following utility functions. Individual A का दे दिया और इंडिविजुअल बी का दे दिया है। तो इंडिविजुअल ए का हम लोग को क्या दिया है, U W is equal to what, W plus zero point zero one W square, and इसका क्या दिया है, U W is equal to L N W. Each individual has a current wealth of three hundred. Calculate the current utility of wealth. डाल देंगे आंसर आ जाएगा, ये नहीं कर रहा हूं मैं। So that individual A has increasing A R A and decreasing A R A. ये क्या करेंगे, एरो प्रैट मेजर से कर सकते हैं ना। क्या था फॉर्मूला बताओ?
A W minus U double dash W by U dash W.
ठीक है, minus U double dash W by U dash W से चेक हो जाएगा। Each individual is offered the chance to gamble for free. The outcomes of the gamble are distributed as follows. Dollars hundred gain with probability इतना, no change in wealth and two hundred का लॉस। तो हम लोग को बोलता है या तो प्लस हंड्रेड होगा या फिर जीरो होगा या फिर माइनस टू हंड्रेड होगा, यही बोल रहे हैं ना।
इसका प्रोबेबिलिटी है 20%, इसका है 70% और इसका है 10%। तो क्या होगा? फेयर गैम्बल है, because expected change is zero ना, ठीक है। Calculate the expected change in wealth from the gamble, determine for each individual whether they should accept the gamble. तो गैम्बल कब एक्सेप्ट करेगा? जब यूटिलिटी बढ़ेगा। तो एक्सपेक्टेड यूटिलिटी ऑफ वेल्थ निकालेंगे आफ्टर द गैम्बल और चेक करेंगे कि पहले से अभी में क्या है। Discuss the relationship. The person organizing the gamble now wants to change the participants, now wants to charge participants an entry fee, so that the maximum entry fee that individual A should be willing to pay for the gamble is 8.68. हम लोग को वो निकालना है, CX alone, UCW minus, हाँ हाँ ठीक है, चलो आओ ये वाला थोड़ा बहुत कर लेते हैं। अपना एक्सपेक्टेड चेंज तो जीरो आ रहा है, ठीक है, एक्सपेक्टेड चेंज जीरो आ रहा है। अब हम लोग एक एक करके निकालते हैं expected utility of gamble. Expected utility of gamble ये हम लोग निकाल रहे हैं इंडिविजुअल ए के लिए, तो उसमें क्या आएगा 0.2 इंटू क्या आएगा, यू क्या आएगा बोलो, 300 था प्लस 100, फिर 0.7 यू 300, फिर आएगा 0.1 यू 300 माइनस 200, ठीक है ना। This is greater than individual A's current utility, माने इसका तुम्हारा जो आंसर आएगा 1260, इसका तुम्हारा जो आंसर आएगा ना ये आएगा 1260 वर्सेस जब तुम खाली किया था 300 रुपया लेके, 300 रुपया लेके तुम्हारा आ रहा था 1200, ठीक है। तो ये गैम्बल को एक्सेप्ट करेगा। अब बी का करेंगे अगर, अभी, अभी खत्म नहीं हुआ है सम, इसका यूटिलिटी वाले में डालना पड़ेगा। बी का सिमिलरली करेंगे, ठीक है, तो बी का तुम्हारा आएगा 5.651 वर्सेस पहले कितना आया था 5.7, तो इसका तो झमेला ही खत्म हो गया, तो एक्सेप्ट नहीं करेगा। और लास्ट में बोल रहा है कि कितना मैक्सिमम प्रीमियम ये पे करने के लिए रेडी होगा, फी बेसिकली, ठीक है। पार्ट 5 में हम लोग को बोल रहे हैं रिलेशनशिप बताने। देखो रिस्क एवर गैम्बल फेयर है तो रिस्क एवर्स इंडिविजुअल नहीं करेगा और रिस्क सीकिंग करेगा, तो individual A is risk seeking. Individual A risk seeking कैसे है? U double dash W check करना पड़ेगा हम लोग को। If U double dash W याद आ रहा है क्या क्या था? If U double dash W क्या है बताओ?
If U double dash W is greater than zero तो क्या हो जाएगा? सीकिंग हो जाएगा। If U double dash W is less than zero तो एवर्स, इक्वल टू जीरो होने से न्यूट्रल, और यहां पर क्या हो जाएगा? एवर्स। तो उसके हिसाब से हम लोग करके देख लेंगे, ठीक है। फिर हम लोग को बोलता है कि कितना प्रीमियम वो पे करेगा, तो वो जो इक्वेशन था, फी मतलब क्या? प्रीमियम, और हम लोग को इन्वेस्टर के हिसाब से करना है। दो था ना, एक था इंश्योरेंस कंपनी के हिसाब से और एक था इन्वेस्टर के हिसाब से, तो इन्वेस्टर के हिसाब से करेंगे। तो इन्वेस्टर के हिसाब का अपने को जो करना है, which is expectation of utility of W plus X minus P, W plus X minus P is U W, ठीक है ना। तो करंट वाला तो बारह सौ है, अब इसमें हम लोग को करना पड़ेगा, इक्वेशन देख लो, zero point two into utility of तीन सौ प्लस सौ माइनस प्रीमियम, फिर प्लस ज़ीरो पॉइंट सेवन you, क्या होगा बताओ? Three hundred plus zero minus P, फिर आएगा ज़ीरो पॉइंट वन यू क्या, three hundred minus two hundred minus P. Now this is equal to twelve hundred, और यहां से हम लोग को पी का वैल्यू को सॉल्व करना पड़ेगा।
सर Q1 डायरेक्ट निकाल देते हैं ना, जब तो दिया हुआ इक्वेशन में।
डाल सकता है बट यार दिखा देगा तो बेटर रहेगा, ठीक है। या फिर ऐसे कर सकता है कि तुम P का वैल्यू जो दिया हुआ है एट पॉइंट सिक्स एट, अब तुम इसको डाल दो इसमें, ठीक है। अब तुम P का वैल्यू को इसमें डाल दो और देखो बारह सौ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है, समझ गया। माने बोलने का मतलब क्या है, अब जब P का वैल्यू बढ़ेगा तो expected utility of the wealth after the gamble will reduce, और P का वैल्यू अगर गिरेगा तो expected utility of wealth after the gamble will increase, because P is the entry fee that they are charging. ठीक है, समझ में आ रहा है? ओके, आओ यहां तक समझ में आया सबको? यस बोलो। वेदिका, आकांक्षा, ननिका एंड मिहिर, बोलो तभी आगे बढ़ेंगे। समझ में आया कि नहीं आया यहां तक? ठीक है, आओ क्वेश्चन नंबर फोर में आओ। An investment analyst assumes the return on a fund follows a discrete distribution as set out in the table below. Calculate the expected return and variance. Calculate the following measures: semi-variance, shortfall probability, expected shortfall. ठीक है, आओ करते हैं। तो एक्सपेक्टेशन निकालना इजी है, वेरिएंस कैसे निकालेगा? पहले एक्सपेक्टेशन बताओ क्या आ रहा है। एक्सपेक्टेशन तुम्हारा आएगा चार परसेंट, तो फिर वेरिएंस निकालना बहुत इजी हो जाता है। वेरिएंस निकालेंगे zero point one into चार माइनस जीरो का square plus zero point two into चार माइनस दो का square plus zero point four into चार माइनस चार का square plus zero point two five into चार माइनस छः का स्क्वायर। ठीक है, और एक है zero point zero five into चार माइनस दस का स्क्वायर। सब में परसेंटेज लगा देना, सब में परसेंटेज लगा देना, पूरा सारा काम डेसिमल में करना है। एक बात याद रखना, variance is a percentage square measure. इससे जब हम लोग डेसिमल में जाएँगे तो डिवाइड करेंगे one by hundred into hundred से। अगर कभी वेरिएंस परसेंटेज में दिया हुआ है मतलब एक बार हंड्रेड से डिवाइड किया हुआ है, एक बार अगर हंड्रेड से डिवाइड करेगा तो एक परसेंटेज हटेगा। फिर फॉलोइंग रिस्क मेजर्स का देखो, सेमी वेरिएंस निकालने बोल रहा है, तो मीन के नीचे कौन कौन सा है, मीन के नीचे कौन कौन सा है, जीरो और टू है, तो खाली उसका कर लेंगे। ठीक है, मतलब खाली ये वाला करेंगे, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये तीन लेंगे हम लोग। माने एक हम लोग ये वाला लेंगे, एक ये वाला लेंगे और एक ये वाला लेंगे, इन तीनों को लेंगे। Shortfall probability relative to a benchmark return of five percent, तो फाइव परसेंट के नीचे क्या क्या रिटर्न है, जीरो टू फोर, तो दस, बीस और चालीस कितना होता है, सत्तर परसेंट। फिर हम लोग को निकालने बोल रहे हैं एक्सपेक्टेड शॉर्टफॉल, तो पांच के नीचे क्या क्या है और उसका होने का संभावना। सो एक्सपेक्टेड शॉर्टफॉल is पांच के नीचे क्या क्या है, टेन परसेंट प्रोबेबिलिटी है कि पांच के नीचे जीरो है, पॉइंट टू प्रोबेबिलिटी है कि पांच के नीचे दो है, एंड पॉइंट फोर प्रोबेबिलिटी है कि पांच के नीचे चार है। तो shortfall into probability, shortfall into probability, shortfall into probability is going to give me expected shortfall. किस चीज का एक्सपेक्टेशन है, शॉर्टफॉल का एक्सपेक्टेशन है, तो इसीलिए शॉर्टफॉल इंटू प्रोबेबिलिटी करके करेंगे। फिर हम लोग को बोलता है the second analyst believes the true distribution of the return on the fund is, is as set out in the table below. Comment on how using this distribution would affect your answers to part one. ठीक है, सो अब देखो इसमें क्या हो रहा है ना, पहले जो था आपका जीरो से टेन था, बट यहाँ पर क्या हो रहा है माइनस टेन से थर्टी हो जा रहा है, तो स्प्रेड बढ़ जा रहा है, तो वेरिएंस बढ़ जाएगा, राइट? स्प्रेड बढ़ जा रहा है मतलब वेरिएंस बढ़ जाएगा, ये एक पॉइंट आ रहा है। Expected return is likely to be about the same. The distribution now has much more extreme upsides and downsides. The distribution has fatter tails, increased kurtosis. The variance has increased significantly. Semi-variance has also increased. Shortfall probability में कोई भी चेंज नहीं होगा। ये बात हल्का हल्का करके देख लेना, बेसिकली बोलने का मतलब this is one of the limitations of this measure, it does not capture how bad the shortfall could be. Shortfall चीज समझो, शॉर्टफॉल प्रोबेबिलिटी का मतलब क्या होता है? नीचे जाएगा उसका प्रोबेबिलिटी बताओ। अब नीचे गया तो कितना गया उसके लिए क्या करना पड़ता है? एक्सपेक्टेड शॉर्टफॉल, ठीक है। Expected shortfall has increased. The semi-variance shortfall probability and expected shortfall are all measures of downside risk and take no account of upside risk. ठीक है ना? The maximum return is now significantly greater. ठीक है, ये वाला सबको समझ में आया? यस और नो बताइए फटाफट से। अब ये वाला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव, ये बहुत लोग बोल रहे हैं कि ये सिलेबस में नहीं है, बट है नहीं है, ये हम लोग को करना तो पड़ेगा देखो। ठीक है, आओ क्वेश्चन नंबर फाइव में आओ। देखो क्या बोल रहा है, individual has a liability of one thousand payable in exactly three years time. The, to determine the present value of this liability, they assume an annual return that follows a log normal distribution in log normal distribution parameters of mu or sigma square. The return in each year is independent of the return in any other year. Derive the formula for EPV of the liability, variance of the present value of the liability. Log normal distribution है, ठीक है। तो सबसे पहले इसको करेंगे। सो एनुअल रिटर्न को इसको पूरा अच्छे से कर लो। एनुअल रिटर्न को ये लोग लिया IT, same question दोबारा दे सकता है। इसका कोई चैप्टर से लिंकअप नहीं है, ऐसे जनरल क्वेश्चन है फाइनेंस का। EPV of one, EPV of one in three years time, मतलब एक रुपया का जो प्रेजेंट, एक रुपया जो तीन साल बाद खड़ा है, यहां पर एक रुपया इसका प्रेजेंट वैल्यू, ठीक है। तो this is one by one plus I one into one by one plus I two into one by, sorry plus हो गया, into one by one plus I three, ठीक है। अब वन प्लस आई क्या फॉलो कर रहा है? Log normal mu comma sigma square. So log of one plus I क्या फॉलो करेगा? Normal mu comma sigma square.
I follow कर रहा है ना, वन प्लस आई
Return बोला बेटा, रिटर्न
रिटर्न सिर्फ आई होता है।
अज्यूम किया है ये लोग कि, हम्म, सही बोल रहे हैं,
सर को डिपेंड करने के लिए रिटर्न
हाँ।
देखो एक्चुअल में पहले जो सम आता था ना, ये एक्चुअली तुम्हारा स्टोकास्टिक इंटरेस्ट रेट मॉडल से है, तो उसमें वैसे ही करते थे, रिटर्न आईटी बोलता था, आईटी फॉलोज लॉग नॉर्मल, <coughs> फिर हम लोग वन का एडजस्टमेंट करते थे, बट सिंस यहाँ पर ये लोग नहीं किया तो हम लोग भी नहीं करेंगे। और क्या, annual return that follows a log normal distribution, तो वन प्लस आईटी मान के करो, ठीक है, वन प्लस आईटी मान के ही करो, क्योंकि देखो ऊपर में अब ये लोग देखो ऊपर में लिखा है एनुअल रिटर्न ईयर आईटी, समझ रहा है, तो अल्टीमेटली होना वही चाहिए था, बट अब क्या बोले, ठीक है। एक्चुअल में देखो लॉग नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन बोलता है ना जब, तो वन प्लस आई होता है, क्योंकि रिटर्न can not be negative. माने ये लोग यहाँ पर इंटरेस्ट, ये लोग क्या बोलता है कि ये वाला पार्ट जो है ना ये नेगेटिव नहीं होना चाहिए, तुम चीज समझ, आई नेगेटिव होगा चलेगा, माने आई जो है ये तेरा नेगेटिव होगा चलेगा, बट वन प्लस आई तो नेगेटिव नहीं हो सकता है ना, इसीलिए लॉग नॉर्मल लेता है इसको, ठीक है। तो अब जैसे क्या है, देखो ध्यान से, हम लोग को क्या करना है, one plus I to the power minus one है ना ये, तो एल एन अगर लगाएँगे so L N one plus I ये माइनस हो जाएगा ना, so L N one plus I क्या फॉलो कर रहा है, नॉर्मल, तो इसको माइनस लगाएँगे तो ये क्या फॉलो करेगा, normal minus mu comma sigma square. अब क्या कर रहे हैं हम लोग, minus L N one plus I one minus L N, समझ गया ना, minus L N one plus I three, तो ये क्या फॉलो कर रहा है, normal minus mu comma sigma square, normal, same ही तो चीज ये, ये भी फॉलो कर रहा है और ये भी तो फॉलो कर रहा है। अब इन तीनों का माइनस में सम चाहिए, तो अल्टीमेटली ये पूरा चीज क्या फॉलो करेगा, normal minus three mu comma, क्यों, क्योंकि सारे आईआईडी रैंडम वेरिएबल्स है, इंडिपेंडेंट है और आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो कोई भी कोवेरियंस नहीं है, ठीक है। The mean of a series of any IID, तो ये हो गया। अब बेसिकली इसके बाद में, ठीक है, अब एल एन, अब देखो अब मैं क्या बोल रहा हूं, एल एन, अ, ये जो भी अपना है, मतलब ये माइनस में जो ये जो है I one से लेके minus L N one plus I three, ये अपना फॉलो कर रहा है नॉर्मल ना, तो अपने क्या बोल सकते हैं, ये क्या है बेसिकली पहले समझो। अब अपने ऐसे करते हैं, L N one plus I one, one plus I two, one plus I three whole to the power minus one. तो ये अपना क्या है, यही तो है ना अपना ईपीवी। This follows normal, तो ये वाला जो अपना ईपीवी जो है ये क्या फॉलो करेगा, log normal minus three mu comma, समझ गया। अब इसका मेरे को एक्सपेक्टेशन ऑफ वेरिएंस निकालना है। इसका एक्सपेक्टेशन ऑफ वेरिएंस कैसे निकलेगा, एक्सपेक्टेशन ऑफ ईपीवी ये तुम्हारा निकलेगा e to the power minus three mu, mu plus half sigma square, and variance of EPV जो निकलेगा वो क्या निकलेगा, मीन का square into e to the power three sigma square minus one.
Sigma square
Nine होगा नाइन होगा।
क्या,
sigma square three sigma square plus
three sigma whole square होगा बोल रहा है।
क्यों भाई?
E to the power sigma square हो जाएगा।
हाँ तो ये तो सिग्मा स्क्वायर ही तो है, ये तो सिग्मा स्क्वायर ही तो है,
ओ अच्छा।
ठीक है। एंड ये क्या होगा, इसमें, इसमें तुम्हारा मल्टीप्लाई हो जाएगा वन थाउजेंड का स्क्वायर और इसमें तुम्हारा मल्टीप्लाई हो जाएगा वन थाउजेंड, ठीक है। फिर इसके बाद में the investor has calculated EPV to be इतना एंड वेरिएंस टू बी इतना, म्यू और सिग्मा स्क्वायर का वैल्यू निकालने बोल रहा है। अब हम लोग को क्या करना है, इसको इक्वेट करना है और इसको भी इक्वेट करना है। तो दो इक्वेशन है और दो अननोन है, बट पहले हम लोग का सिग्मा स्क्वायर निकलेगा क्योंकि मीन का वैल्यू भी यहाँ डाल सकते हैं, तो पहले सिग्मा स्क्वायर निकलेगा फिर म्यू निकलेगा। तो ये वाला इजी हो गया। The investor chooses to invest 900 and uses the distribution in part 2 to model this investment. Calculate the probability that this investment will not be sufficient to meet the liability of 1000. बहुत सिंपल है ये तो। सो बेसिकली अभी क्या बोल रहा है, प्रोबेबिलिटी, ये एक्चुअल में पता है ब्राउनियन में भी सिखाया गया है, सेम सेम चीज ब्राउनियन में भी सिखाया गया है, तो इसलिए लोग दे दिया अलग से क्वेश्चन, इसको ब्राउनियन का एक पार्ट समझो, basically easier than Brownian. So 900 into 1 plus I one, 1 plus I two, 1 plus I three, है ना, will be greater than, not be sufficient बोला है ना, तो लेस होगा, will be less than 1000। इसका प्रोबेबिलिटी निकालना है। सो प्रोबेबिलिटी 1 प्लस I one से लेके 1 plus I three will be less than 1000 by 900। और ये वाला जो है ये क्या, accumulated value follows normal 3 mu, sorry follows, हाँ follows log normal Follows log normal 3 mu comma 3 sigma square. इसको हम लोग वीआईआरएम मॉडल भी बोलते हैं। वीआईआरएम मॉडल मतलब है variable interest rate model. Variable interest rate model का मतलब क्या होता है कि ये जो इंटरेस्ट रेट्स है ये तीनों अलग-अलग है, माने पिछला साल क्या हुआ था और आने वाला साल में क्या होगा उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता इनको, ये अपना इंडिपेंडेंट वैल्यूज लेंगे। ऐसा हो सकता है कि पहला साल में 4% ले, दूसरा साल में भी 4% ले, बट ऐसा कोई श्योरिटी नहीं है कि 4 ही लेगा, वो कुछ भी ले सकता है, ठीक है ना। अब बेसिकली इसमें हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो लॉग लेंगे, तो अल्टीमेटली हम लोग का क्या आएगा, एल एन, मैं बता रहा हूं क्या आएगा अपना एल एन फाइनल क्या आएगा देख लो, probability z will be less than ln 1000 by 900 minus बोलो 3 mu whole divide by root under 3 sigma square. यही अपने को निकालना है, समझ गया ना, ठीक है। This is done. Any doubt Vedika, Akanksha? ठीक है, कोई दिक्कत हुआ इसमें? क्वेश्चन नंबर 7 देखो, कर रहे, कर रहे, कर रहे, लाइन से कर। क्वेश्चन नंबर 7 देखो, the table below shows the cost of claims, the number of settled claims, मतलब एक तो नंबर का दिया है और एक कॉस्ट का दिया है, तो क्या निकालेंगे? Calculate the outstanding claims for this portfolio using the ACPC method. तो पहले एवरेज वाला निकालेंगे, एकदम एकदम सिंपल प्लेन वनीला क्वेश्चन है ये एसीपीसी मेथड का, हो जाएगा। हाँ, एकदम प्लेन वनीला क्वेश्चन है एसीपीसी का जो क्लास में कराया है, तो ये नहीं करा रहा हूं मैं, ठीक है। एसीपीसी मेथड में कैसे होगा, सबसे पहले एवरेज निकालेंगे और फिर ग्रॉसिंग ऑफ फैक्टर्स यूज करेंगे, राइट। क्वेश्चन नंबर 8 देखो, NT denoting the number of claims an insurer experiences over time. N1 follows the Poisson distribution with parameter lambda. Derive from first principles the mean of N1. कैसे डिराइव करेंगे मीन ऑफ N1?
NGF निकालेंगे, एनजीएफ निकालेंगे पहले।
हाँ, ये लोग तो एक्सपेक्टेशन से किया है, एक्सपेक्टेशन से भी तो कर सकते हैं। Summation k into e to the power minus lambda lambda to the power k by k factorial, k runs from क्या होता है पॉइसन का, 0 टू इन्फिनिटी, ठीक है। So this is summation अब k है ना, so e to the power minus lambda, lambda to the power k by k minus one का factorial. So this is equal to lambda को ले लो बाहर, क्योंकि समेशन किसका है, k का है। अब देखो, अब जब यहां पर मैंने ये कर दिया ना एडजस्टमेंट, तो अब जब आप k का वैल्यू को जीरो डालोगे तो नहीं वैलिड है। Now this is valid for k greater than equal to one. So this is what, e to the power minus lambda, lambda to the power k minus one by k minus one का फैक्टोरियल, ठीक है। So this is what, lambda summation k runs from 0 to infinity e to the power minus lambda, lambda to the power k by k factorial. मैंने मैंने क्या किया बोलो तो?
एडजस्टमेंट एडजस्टमेंट
हाँ, यहां से यहां पे कैसे आए?
के वन की जगह
मैंने बोलने का मतलब है ये और जिससे चालू किए थे ये दोनों क्या है, सेम है, ठीक है ना।
अभी पीडीएफ है
जीरो पे वैल्यू क्या आ रहा है
ज़ीरो
ना,
e to the power minus lambda.
ई नहीं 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 नहीं, lambda to the power zero by zero factorial, e to the power minus lambda आ रहा है ना, तो लोग एडजस्ट कैसे किया फिर इसको? हम्म, क्या किया भाई ये लोग?
ये तो पीडीएफ है ना।
अबे ये पीडीएफ है, ये थोड़ी पीडीएफ है।
सर आप दूसरा वेरिएबल लेके कर लीजिए ना, आप z equals k minus one ले लीजिए तो उससे कंफ्यूजन इसलिए हो रहा है कि सेम वेरिएबल ले लिए। आप let z equals k minus one कीजिए, हो जाएगा।
हम्म,
आप लीजिए let z equals k minus one तो फिर हो जाएगा।
तो ऐसे थोड़ी ले लेंगे let z is equal to k minus one.
नहीं सर, लिमिट तो चेंज हो रहा है, लिमिट तो चेंज हो रहा है इसीलिए।
हम्म, यहाँ पर ये लोग एक नया वेरिएबल यूज किया है, तो ये वन आ रहा है क्या? Sum of PDF is one, z is what, k minus one तुम बोल रहे हैं ना, तो d z is what, d k. ऐसे मतलब देख रहे हैं कि यहाँ पर तो प्रॉब्लम नहीं आ रहा है ना, माने इस पे तो प्रॉब्लम नहीं आ रहा है, तो जब आपका k वैल्यू होगा वन तो z का वैल्यू जीरो होगा।
जब के वन होगा तो
हाँ ठीक है, इसलिए लोग ऐसा किया है।
फिर हम लोग को बोलता है one of the requirements for the process NT to be Poisson is to assume that when S is less than T, the number of claims in the time interval is independent of the number of claims up to time S. माने इंडिपेंडेंट बोल रहा है कि जीरो टू एस में जो होगा और एस से टी में जो होगा वो दोनों इंडिपेंडेंट है। Explain in your own words what is what this assumption implies about the number and or the rate of claims that the insurer experiences. This property means that in a given interval the number of claims is unaffected by the number of claims in the past. Memoryless property का बात हो रहा है यहाँ पर। देखो ये जीरो है, ये टी है और ये एस है। बोलता है यहां से यहां पे जो आएगा और यहां से यहां पे जो आएगा ये दोनों क्या है, not dependent. ठीक है, मेमोरीलेस प्रॉपर्टी बोलता है। फिर बोलता है discuss whether it is reasonable for the insurer to make this assumption. Discuss whether it is reasonable for the insurer to make this assumption. देखो क्या बोल रहा है, on the one hand using a Poisson process leads to, मैंने आपको पॉइसन प्रोसेस का तो वीडियो दिया है ना, ठीक है। On the one hand using a Poisson process leads to tractable mathematics in the field of ruin theory and on the surface it appears intuitive. We would not expect the number of claims 10 years ago to affect the number of claims now, because बहुत चीजें चेंज हो जाती हैं। However, it is easy to imagine scenarios in which the assumptions of independence breaks down. मैं आपको बार-बार एक ही चीज बोल रहा हूँ, CM2 is not a practical paper, try to understand this thing. तो पूरा मटेरियल को अच्छे से रीड करना, उसका इंट्यूटिवली, उसका इंट्यूटिवनेस समझना कि उसमें क्वेश्चन में बोल क्या रहा है, ऐसे कमेंट्स लिखना, रीड करना पड़ेगा। What you are, what you all are doing is, आप प्रैक्टिस कर रहे हो 10 साल पुराना, 15 साल पुराना पेपर, कोई फायदा नहीं है उससे, कोई भी फायदा नहीं है। अभी रिसेंट 2019 से लेकर के 2019 से पेपर का पैटर्न को समझो और ये जो रिसेंट 10 टर्म्स के पेपर है इसको एकदम अच्छे से करो। मॉक्स मैंने एकदम लेटेस्ट वाला आपको दिया है, ये तीनों मॉक आप दीजिए, ये तीनों मॉक आप दीजिए, तब आपको एक्चुअल में समझ में आएगा कि क्या पैटर्न बन रहा है पेपर का, ठीक है ना। ट्राई करो एग्जाम, मैंने उसके पीछे में जितना भी सारा कमेंट्स वगैरह है सारा रीड करो। However, it is easy to imagine scenarios in which the assumption of independence breaks down. During a mass claims event, it is highly likely that there will be more claims next week given there was a large number of claims this week. बोलता है during a mass claims event, it is highly likely there will be more claims next week. This means the assumption in practice आप देखो यहाँ पर क्या बोलता है, during a mass claims event it is highly likely that there will be more claims next week given there were a large number of claims this week. माने आपको जब क्लेम्स बढ़ रहे हैं ना तो भी आपको उससे पैटर्न समझ में आ जाएगा। तो कहीं कहीं पर इंडिपेंडेंस वाला एक्टिविटी काम नहीं करता है, बट कहीं कहीं पर काम करता है, ठीक है, ये ये लोग यहाँ पर बोला है। क्वेश्चन नंबर 9 देखो एक बार। An insurance company sells inflation linked policies to customers. The policy includes a guarantee that the rate of return will have a minimum of 1% and a maximum of 2.5% per annum applied at maturity. ठीक है? The insurance company would like to delta hedge the position. The current rate of inflation is 1%. You may assume that continuously compounded risk-free interest rate is 2%. Implied volatility sigma is 15%. Term of policy 8 years. The assumptions underlying the Black-Scholes formula apply. Explain how to construct a portfolio using European options that replicates the required payoff profile. फिर बोलता है calculate the policies delta, explain how to construct a delta neutral portfolio. Due to unforeseen events, the insurance company has been able to rebalance, ऐसे चला, rebalance its portfolio for delta hedging purposes. The policy will expire at the end of the day. Current inflation stands at 10%. State with reasons the value of this policy of the value of this policy of delta gamma vega. क्या बोलता है, गारंटी मिनिमम है 1%, ठीक है, माने 1% के नीचे हम लोग को क्या चाहिए, पुट, और 2.5% मैक्सिमम है, तो 2.5% के ऊपर क्या करेंगे, कॉल सेल। 1% का स्ट्राइक पे क्या करेंगे, पुट बाय, एंड 2.5% का स्ट्राइक पे क्या करेंगे, कॉल सेल। बहुत सिंपल था ये तो। अब इसको करेंगे कैसे वो देख लो। The requisite payoff profile can be created using an option spread by buying a forward or exposure to the inflation index and buying a put option at the 1% and selling a call, both options with an 8 year term. समझ गया ना? एक तो अपने को इंडेक्स बाय करना पड़ेगा जिसका मूवमेंट अपने ट्रेस करेंगे, ऐसा भी तो, ये मूवमेंट भी तो चाहिए ना अपने को, कैसा चाहिए, ऐसा कुछ चाहिए। तो इस ये वाला जो है इसके लिए क्या बाय करेंगे, इंडेक्स, इसके लिए क्या करेंगे, कॉल सेल, और इसके लिए क्या करेंगे, पुट बाय। क्लियर है पे ऑफ? फिर हम लोग को बोलता है कैलकुलेट द पॉलिसीज डेल्टा। तो पॉलिसीज डेल्टा मतलब क्या, फाइव डी वन। तो पुट का जो स्ट्राइक है उसका डेल्टा, कॉल का जो स्ट्राइक है उसका डेल्टा, ठीक है। आओ तो डेल्टा एट 1% स्ट्राइक, सो वन परसेंट स्ट्राइक पे क्या है? पुट है ना, तो पुट का डेल्टा क्या होता है बताओ? पहले तो डी वन निकालो, एल एन वन माना है, देखो ये लोग वन माना है, वन माना है, क्या है ऊपर में बताओ? डी वन का फॉर्मूला क्या है?
L N S T by K
S T by के, ठीक है ना। तो इसको वन माना है एंड फिर यहां पर कर रहा है e to the power zero point zero one into eight, ठीक है। फिर बोलो plus rate of interest दे दिया क्या अपने को?
plus R plus half sigma
Zero
हाँ दे दिया है। Plus R
plus half sigma square
plus half sigma square बोल रहा है ना, तो 0.15 का square, this whole thing into eight.
into eight T minus T
फिर इसको डिवाइड किससे कर रहे हैं?
sigma sigma root T minus T.
Sigma root T minus T मतलब क्या? एट। ये कैसे आया बताओ तो? एस टी वन मान लिया, एस टी बाई के ये क्यों आया? E to the power point zero one into eight,
Accumulated value है वन परसेंट का, मतलब वन परसेंट उनको आठ साल बाद मिल रहा है पर एनम।
मतलब वेरी गुड। अपने, अपने बेसिकली वो किस पे करेंगे, क्या बोलते हैं, फिक्स किस पे करेंगे? तुम चीज समझो, मैं बोल रहा हूं कि आज आप मेरे को एक रुपया दे दिए, एस टी मतलब आज का, ठीक है, एस टी मतलब आज का। अब मैं बोल रहा हूं कि ये एक परसेंट से ग्रो करेगा, एक दो तीन चार पांच छह सात साल, सॉरी एक दो तीन चार पांच छह सात एक आठ साल, समझा? तो कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग में यहां पर क्या आ जाएगा, e to the power zero point zero one into eight, ये आएगा ना। तो ये प्राइस अपना होगा कि भाई इन्वेस्टर को मेरे को ये तो मिनिमम देना ही देना है, समझ गया? यही चीज मिनिमम। अब हम लोग जब, अ, कॉल का करेंगे तो उसमें क्या आ जाएगा, e to the power zero point zero two five into eight आ जाएगा।
सर तो मेरा समझ नहीं
क्यों? अपने को क्या बोल रहा है, स्ट्राइक प्राइस क्या बोल रहा है अपने को? बोलता है मेरे को सामने वाले को मिनिमम वन परसेंट का रिटर्न देना है। अगर मेरे को सामने वाले को मिनिमम वन परसेंट का रिटर्न देना है तो किसके नीचे जाने से मेरे को पुट का वैल्यू चाहिए?
रिटर्न
इसके नीचे जाने से ना, और ये मैक्सिमम अपने को सामने वाले को देना है, तो इसके ऊपर का मैं सब छोड़ दूंगा, इसके नीचे का मैं सब रख लूंगा।
Sir one percent per year
one percent per year, yes, one percent का रिटर्न बोल रहा है ना, return per annum. Amazing question, ये नहीं कर पाया होगा कोई, नहीं कर पाया होगा एग्जाम में, यहीं फंस गया होगा सब लोग। अब देख लो, तुम लोग बोलते हैं ना कॉपी में मिलेगा, कॉपी में मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा कॉपी में, कहां मिलेगा बताओ ये सब। तो ये वही कर पाएगा जो समझ समझ के धीरे धीरे कर रहा है कि भाई मेरे को कितना वो चाहिए, मतलब क्या बोलते हैं, मेरे को किस किस रेट पे स्ट्राइक को रखना है। एक्चुअल में ये करके लोग कंफ्यूज कर दिया, बहुत लोग ऐसे भी किए होंगे 1.01 टू द पावर 8, सही है, बट हम लोग, अ, तुम्हारा ब्लैक स्कोल्स में हमेशा कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग मान के चलते हैं, तो इसलिए लोग वो किया है, ठीक है ना। तो ये डी वन का निकालेंगे। सिमिलरली हम लोग डेल्टा, ये तो हो गया ना, फिर सिमिलरली हम लोग उसका करेंगे, आ, ढाई परसेंट वाले का कर लेंगे और फिर दोनों को माइनस कर देंगे। माइनस तो क्या ही करेंगे, एक का डेल्टा आएगा, मैंने पुट वाले का, पुट का जो आएगा डेल्टा वो क्या आएगा,
Minus zero point
put का आएगा माइनस जीरो पॉइंट हाँ थ्री फोर फोर और कॉल का आएगा zero point five four seven और इंडेक्स का आएगा वन, है ना, इंडेक्स का भी तो लेंगे। So this will be one, put खरीदा है तो minus zero point three four four और ये कॉल क्या किया है सेल, तो minus zero point five four seven. कैसे करेंगे? अब अपने को बोलता है explain how to construct a delta neutral. The insurance company would need to sell delta units of the inflation index to achieve a portfolio, would need to sell delta units of the inflation linked index. मतलब अपना पोर्टफोलियो का डेल्टा ये आ रहा है ना, 0.109 आ रहा है, ठीक है ना। बोलता है आप इतना यूनिट्स सेल कर दीजिए, किसका सेल कर दीजिए, इंडेक्स का, तो आपका डेल्टा क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। फिर अपने को बोलता है ड्यू टू अनफोर्सीन, ये सब सब कंफ्यूज करने के लिए दिया है, ये सब सब कंफ्यूज करने के लिए दिया है। The policy will expire at the end of the day, यही इसी पे फोकस करो। The policy will expire मिला, the policy will expire at the end of the day. If the policy is going to expire at the end of the day, मतलब क्या है, डेल्टा वेगा गामा सब जीरो हो जाएगा। भाई आज ही तो एक्सपायर होगा तो क्या होगा, एक दिन में कितना चेंज आ जाएगा, चेंज का चेंज कितना हो जाएगा, वेगा क्या होता है, कितना वोलेटाइल हो जाएगा एक दिन में। भाई इंडिया विक्स जो है अगर मान लो 20% का चल रहा है तो एक दिन में कितना मूवमेंट आ जाएगा, उसका मूवमेंट से ऑप्शन में कितना मूवमेंट आ जाएगा। तो इसीलिए लोग क्या बोला, डेल्टा गामा वेगा सब जीरो है because the policy is about to expire. क्या बोल रहे हैं लोग, बोलता है डेल्टा गामा वेगा सब जीरो है, क्यों, policy is about to expire at end of day. इस क्वेश्चन में सबसे ज्यादा जो क्रीम पॉइंट था, बाकी सब सब लोग बना लेगा, सबसे ज्यादा क्रीम पॉइंट था ये वाला, ये वाला जो था ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब ये जो है ना ये समझना पड़ेगा। अरे भाई कुछ नहीं दिया है, अगर मान लो तुम लोग को दे देता, अगर मान लो तुम लोग को दे देता तो, तो तुम लोग कर ही लेता। तुम लोग को अगर हजार रुपए दे देता तब तो तुम्हारा दिमाग चलना चालू हो जाता ना। क्या दिमाग चलता, हजार को मेरे को एक परसेंट के हिसाब से आठ साल, हजार को मेरे को ढाई परसेंट के हिसाब से आठ साल, ये दिमाग तुम लोग का चलता, क्योंकि एसटी नहीं दिया बोल के दिमाग नहीं चल रहा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन देखो।
Sir but अपना one point zero one
नहीं नहीं नहीं, ब्लैक स्कोल्स में कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग मान के चलेंगे। नहीं, रिस्क फ्री है ना, तो जो एक देगा वही तो कंसिस्टेंसी से करना पड़ेगा, अनलेस एंड अनटिल स्पेसिफिकली बोल दे एनुअल इफेक्टिव, और अगर एनुअल इफेक्टिव देता तो उसको डेल्टा में कन्वर्ट करके करो। ठीक है, इसमें हमेशा ध्यान में रखना, तुम लोग को बहुत बार कंफ्यूज करने के लिए एनुअल इफेक्टिव देगा तो उसको डेल्टा में कन्वर्ट करके करना, because तुम्हारा डी वन डी टू का जो फॉर्मूला में आ रहा है वो डेल्टा है, ये बात याद रखना। ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर टेन देखो, consider forward contract on a share over a period where no dividends are payable. S zero is the initial price of the share, R is the continuously compounded risk free rate of interest, and T is the time to delivery of the contract in months. Show by constructing two portfolios and assuming no arbitrage the price of this forward contract. ये तो बेसिकली नॉर्मल प्राइसिंग है, कैसे करेंगे बताओ? ए बी दो पोर्टफोलियो रखेंगे, एक में मैं रखूंगा फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट एफ प्लस और मान लो बी में मैं रखूंगा शेयर, यही था ना, बी में मैं रखूंगा शेयर और यहां पर आ, मैं क्या करूंगा, आ, मैं क्या करूंगा बताओ, यहां पर के रखूंगा, के के कैश भी तो रखना पड़ेगा।
Sir K e to the power minus R.
Very good, हाँ very good very good very good. K E to the power minus R T रखना पड़ेगा। And term of the contract क्या है, स्मॉल टी मान के चल रहे हैं, तो मैच्योरिटी पे क्या होगा, ये बन जाएगा मेरा के एंड एफ से क्या होगा, मेरे को के देंगे और एक शेयर लेंगे, मतलब ये बन जाएगा मेरा यहां का और ये बन जाएगा मेरा यहां का। ये एस जीरो क्या बनेगा, एस टी बनेगा, तो दोनों का अगर मैच्योरिटी वैल्यू सेम है मतलब दोनों का प्रेजेंट वैल्यू भी सेम होगा। और प्रेजेंट वैल्यू में क्या करेंगे, S zero is equal to K E to the power minus R T, S zero E to the power R T is the forward price के। ठीक है, फिर उसके बाद में बोलता है we are now told that S zero is इतना, टी is twenty, are is इतना, the share will pay a dividend of three percent of the share price every six months and the next dividend is due in one month's time. Fair price निकालने बोला, इससे ज्यादा इजी कुछ भी नहीं हो सकता। ध्यान से देखो, ग्राफ देखो इसका, इसका ग्राफ देखो क्या बोल रहा है, आज का वैल्यू है दस, एक महीना बाद क्या होगा, सॉरी एक मिनट रुको, 20 महीने का कॉन्ट्रैक्ट है तो ये जीरो है और ये 20 महीना है। Next dividend is due in one months time. तो यहाँ पर आपको सुनो मेरे बात सुनो, यहाँ पर अगर वैल्यू है 10 ना, तो basically 3% of the share price every 6 months, 3% of the share price, तो यहाँ पर 1.03 हो जाएगा number of shares. Number of shares का बात करो, यहाँ पर अगर मैं एक शेयर खरीदा तो यहाँ पर जो भी मार्केट प्राइस हो, जो भी मार्केट प्राइस हो उसका 3% मेरे को डिविडेंड मिलेगा और उससे 3% से मैं एडिशनल शेयर्स बाय करूँगा। फिर बोल रहा है 7 पे मिलेगा, फिर बोल रहा है 13 पे मिलेगा, है ना। और 20 महीने का कॉन्ट्रैक्ट है तो एक के बाद 6, 7, 13, 13 के बाद 6 कितना होता है, 19 होता है। तो 1.03 का स्क्वायर हो जाएगा, 1.03 का क्यूब हो जाएगा, 1.03 टू the power 4। और यहाँ पर क्या रहेगा, 1.03 टू the power 4 ही रहेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये रिवीजन नोट का क्वेश्चन है, क्लास में कराया हुआ क्वेश्चन है, समझा। वहाँ पर भी तो 1.03 तो 4 ही रहेगा because discrete point पे डिविडेंड है। अब ये शेयर बाय करने से होता है, ये फॉरवर्ड बाय करना है, तो फॉरवर्ड बाय करने से यहाँ पर मेरे को 1 चाहिए, तो यहाँ कितने के लिए कॉन्ट्रैक्ट करूँगा, 1.03 to the power minus four. Clear है? This is the number of shares that I will contract for. आज का शेयर प्राइस कितना है, 10 इंटू 20 महीने का discounting factor at the rate 7%। So this is e to the power minus 0.07 into 20 by 12, because ये पर एनम है और वो मंथ्स है। सॉल्व करिए इसको, इसको सॉल्व करो, बताओ कितना आ रहा है
सेवन पॉइंट नाइन zero six.
ना। 9.98 आएगा, चेक करो दोबारा से।
सर वो माइनस नहीं होगा।
अच्छा वो ई टू the power है तो माइनस नहीं होगा, ई टू the power minus ही ऊपर नीचे हो जाएगा।
हम्म,
हाँ nine point nine eight
e to the power R T होता है, हाँ कितना आ रहा है, 9 पॉइंट,
nine eight zero.
ठीक है। क्वेश्चन नंबर 6 देखो, कुछ है नहीं रे पेपर में, एकदम लोपा पेपर बनाया है। इसमें भी देखो आधा बच्चा लोग फेल हो जा रहा है। मैंने कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में नयापन, सब सेम सेम टाइप का क्वेश्चन है। और वो जो हम लोग कर रहे हैं, जो हम लोग, अ, अभी जस्ट जो किए ये वाला, वो भी इंस्टीट्यूट का मैट में दिया हुआ है ब्लैक स्कोल्स में, कि अपने को सेम क्वेश्चन दिया हुआ है, जो क्वेश्चन नंबर, अ, अपने जो किए, जिसमें बोला है ना कॉल सेल करने और पुट, सेम क्वेश्चन दिया हुआ है इंस्टीट्यूट का मैट में। इंस्टीट्यूट का मैट से सारा क्वेश्चन तुम्हारा एग्जाम में कॉमन आएगा, लिख के ले लो। इंस्टीट्यूट का मैट पूरा प्रॉपर वे में कर लो अभी एक बार, बहुत टाइम है तुम लोग के पास, ठीक है। रिवीजन नोट पुराना हो चुका है, ज्यादा करके तुम करेगा तो लास्ट 10 साल का कर लो, मतलब 2000 ये वाला, और मतलब अलग अलग एग्जॉटिक टाइप का क्वेश्चन करो, नया नया टाइप का क्वेश्चन लोग बना बना के देगा।
फिर वापस एक बार
बना लो, बना लो, बनाने में क्या, बना लो, बट इंस्टीट्यूट का मैट अच्छा से कर लेना। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो, आज का लास्ट क्वेश्चन है ये। अभी जैसे क्या है, नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट वीक हम लोग आईआई का पेपर चालू करेंगे, because revision note में एज सच कोई भी डाउट नहीं है, और 2023 तक का जो पेपर्स है वो मैंने करा दिया है, मैंने ग्रुप, मैंने कम्युनिटी में डाला भी है। 2023 तक का सारा मेरा पेपर सॉल्व्ड है, Paper A का, ठीक है ना। तो ये वाला जो है, इसके बाद नेक्स्ट वीक से मैं आईआई का पेपर्स कराऊँगा रिसेंट वाले से, उससे भी अपने को अच्छा अच्छा क्वेश्चन प्रैक्टिस हो जाएगा। An analyst working at a bank wishes to model the return on two securities. They have recommended the following single period multi-factor model of security returns. तो मल्टी फैक्टर मॉडल पे एक क्वेश्चन है, मल्टी फैक्टर मॉडल पे भी बहुत क्वेश्चन आ रहा है। R I is equal to alpha plus beta I one M one plus beta I two M two plus ये कुछ है, ग्रीक लेटर है, where R I is return on security I, alpha is constant. देखो क्वेश्चन देख के ही अजीब सा लग रहा है, बच्चों लोग अटेंड ही नहीं कर, हम भी इसलिए नहीं किए। तुम लोग स्ट्रेटेजी नहीं समझा, हमको देख के अजीब सा लगा, हम क्यों दिमाग लगाएँगे इसमें, हम इसलिए जो जो मेरे को आता है पहले हम वो सब करेंगे ना। अब क्या मेरे को पता है कि मेरे पास टाइम है आधा घंटा, बारह नंबर हम आराम से बना लेंगे, ठीक है। अल्फा कांस्टेंट है, बीटा आई जे सब ठीक है। एम के देखो क्या बोल रहा है, M K for K one two are correlated rates of change and epsilon I जो भी समझ लो ये है, is the independent random component. Derive an expression for the covariance between the returns of the two securities. ठीक है, दो सिक्योरिटीज है, उसका कोवेरियंस निकालना है। State how the expression in part one would change if M K is equal to K for K one two where independent rates of change. Independent होने से क्या होगा, कोवेरियंस वाला टर्म सारा जीरो हो जाएगा, ठीक है। आओ तो कोवेरियंस अपने को निकालना है दो सिक्योरिटी का, आर आई आर जे का। So this is equal to covariance alpha plus beta I one M one plus beta I two M two plus epsilon I comma alpha plus beta J one M one plus beta J two M two plus epsilon J, ठीक है ना। अब इसमें दोनों कोरिलेटेड मेन क्या क्या बचेगा वो देख लो। इसमें मेन क्या क्या बचेगा, covariance beta I one M one comma beta J one M one, ठीक है, plus covariance Beta I one M one comma beta J two M two plus covariance beta I two hmm beta I two M two comma beta J one M one plus covariance beta I two M two comma beta J two M two.
M two
ठीक है, अब बीटा बाहर आ जाएगा सब में से, तो क्या बचेगा? Beta I one into beta J one covariance M one comma M one plus beta I one beta J two covariance M one M two beta I two beta J one covariance M two M one plus beta I two beta J two covariance M two M two. तो ये वाला वेरिएंस एम वन, ये वाला वेरिएंस एम टू है ना। तो फाइनल क्या आ रहा है देखो, ये वाला जो है beta I one beta J one है ना, sigma square M one plus covariance M one M two, अंदर में वो वाला आ जाएगा, ठीक है ना। अंदर में क्या आएगा, ये वाला प्लस ये वाला, ठीक है, ये दोनों का सम यहाँ आ जाएगा। और फिर यहाँ पर आएगा beta I two beta J two sigma square M two. अब इसमें क्या होगा, जब बोलता है ना M one M two independent है, तो ये वाला पार्ट पूरा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो बचेगा ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट। फिर हम लोग को क्या बोल रहा है, Now suppose that the multi factor model takes the form, अब फॉर्म चेंज कर दिया मल्टी फैक्टर मॉडल का, मल्टी फैक्टर मॉडल का ना फॉर्म चेंज कर दिया है, तो मल्टी फैक्टर मॉडल का फॉर्म करके लोग कर दिया है R I is equal to one minus X का square M one plus M two. Derive an expression for the single period multi-factor model of security returns using principal components. अपने को हिंट भी दे दिया है, अपने को बोलता है कि अज्यूम करिए M two is what, one minus X का स्क्वायर एम वन का star, where M one star is what, first principal component. ठीक है, तो अपने क्या कर रहे हैं, एम वन को ले रहे हैं पहले एम वन स्टार, हाँ एम टू, ठीक है, एम वन को अपने ले रहे हैं एम वन स्टार, ये तो ठीक है। क्यों ले रहे हैं ऐसा, because M one, ठीक है, one minus X square M one है ना, हाँ ठीक है, तो एम टू को अपने ऐसा ले रहे हैं, ठीक है। अब जैसे एम टू स्टार को डिफाइन कर रहे हैं तो एम टू स्टार मेरा क्या हो जाएगा, M two minus one minus X का स्क्वायर एम वन स्टार, ये हम लोग का बनेगा सेकंड प्रिंसिपल कंपोनेंट। इंडिपेंडेंट बनाना है ना, ठीक है, माने पहला वाला में और एरर में तो कोई रिलेशन नहीं है, तो दूसरा को हम लोग हमेशा क्या बनाते हैं, एरर, ठीक है। तो आर आई जो है मेरा वो क्या बन जाएगा, one plus one minus X square M one star plus M two star. R I में तो डालना पड़ेगा ना एम वन और एम टू के जगह में, यहां से एम टू क्या निकलेगा, एम टू स्टार माइनस ये पूरा चीज, और M one is M one star, तो आर आई तुम्हारा क्या निकलेगा, हम्म, one plus M two. Conclusion में क्या बोल रहा है, R I can be written as a function of M two only. This could be interpreted to mean that M one does not provide information over and above M two. मतलब एम वन जो है ये है और ये पूरा क्या है, एम टू।
मैंने जो भी है M2 में है सारा चीज, ठीक है ना, that's it. अब नेक्स्ट वीक मैं आपको टाइमिंग बता दूँगा। अब हम लोग आई आई का पेपर्स करेंगे, बाकी जो भी डाउट्स वगैरह है तुम लोग का IFoA मैट वगैरह से वो सब इंडस्ट्री एक्सपर्ट से क्लियर कर लो। वो लोग का वीक में क्लास हो रहा है तीन से चार दिन, उससे पूरा क्लियर कर लो, ठीक है। Thank you.